ओम शांति। हम सभी बड़े भाग्यवान हैं कि हम सबको अच्छी अच्छी बातें हमारे घर पे ही हमारे पास आकर के मिल रही हैं और इन सभी इंस्पायरिंग बातों से हम अपने जीवन को अच्छा बनाएं। धीरे धीरे लगभग एटीन्थ सेंचुरी ऑनवर्ड्स मनुष्य ने एक बिलीफ सिस्टम शुरू किया है। वैसे तो पहले भी था, लेकिन ये बिलीफ सिस्टम अब मास में स्ट्रांग होता जा रहा है कि धन दौलत बहुत अहम चीज़ है। अगर हमारे पास पैसा है तो सब कुछ है। नो डाउट जीवन को चलाने के लिए धन की आवश्यकता है, पर धन ही सब कुछ नहीं है, क्योंकि धन सब कुछ नहीं दे सकता है जो हमें चाहिए। तो कैसे क्या हो सकता है? हम बहुत बार सोचते हैं कि अगर धन नहीं है तो कल क्या होगा, हमारा फ्यूचर कैसा होगा, तो ये भी धन चाहिए, वो भी धन चाहिए। और कई लोग धन के पीछे अपना सब कुछ गंवाए जा रहे हैं, लेकिन ठीक वक्त पे केवल धन काम में नहीं आता है। धन एक बूंद पानी को भी सब्स्टिट्यूट नहीं कर पाता है। तो इन सब चीज़ों के लिए कहीं ना कहीं दौलत से ज़्यादा हम सबको दुआओं की ज़रूरत है। और ये जो दुआओं रूपी संपदा है वो हमें हर परिस्थिति में साथ देने वाला है। और धन कहाँ तक और कैसे काम में आने वाला है, चलो एक कहानी सुनते हैं इसके ऊपर। एक राजा था जिसे ज्वेल का हीरा लीला मोती माणिक जो भी उसे मिलता था उन सब का बहुत शौक था। वो उसे बहुत इकट्ठा करना चाहता था। तो उसके पास बहुत अच्छे क्वांटिटी में ये सब चीज़ें थी। तो उन्होंने अपने मंत्री को कॉन्फिडेंस में लिया और एक बहुत सुंदर क्या कहें जगह बनाई, गुप्त स्थान बनाया जहाँ पे इन सब चीज़ों को रखने लगे। ढेर के ढेर मोती, ढेर के ढेर हीरा, ढेर के ढेर और सब ज्वेलरी, सोना चांदी, सब बहुत सारा उस जो गोदाम में उस स्थान पे उन्होंने भर के रखा हुआ था। वो शहर से उन्होंने थोड़ा सा दूरी पे उसे बना के रखा था और राजा और मंत्री दोनों लगभग वहाँ जाते थे विज़िट करने के लिए, देख के आते थे और बड़ा आनंद लिया करते थे।
उस दिन राजा ने सोचा कि उसे अचानक तलब उठी कि वाह, मेरे पास कितने कितने नायब हीरे लीला बहुत सब चीज़ें हैं, मैं आज जाता हूँ देख के आने के लिए। तो उस दिन चूँकि जल्दी में चले तो मंत्री को साथ में ले जाना भूल गए, अकेले गए और एक चाबी मंत्री के पास था, एक चाबी राजा के पास भी था। जाकर के राजा ने सब चीज़ों को देख देख के आनंद लेना शुरू किया। राजा उन सब चीज़ों में खो गया देखता हुआ। इधर क्या हुआ कि मंत्री उधर से गुजर रहे थे और मंत्री ने देखा, अरे आज गुफा खुली पड़ी है, कैसे, शायद मैं भूल गया हूँगा ताला लगाना। तो उन्होंने क्या किया, बाहर से ताला लगाया और वो चले गए। अंदर राजा थे। जब राजा सब चीज़ें देख देख के थक गए और उन्हें प्यास लगने लगी, भूख लगने लगी, सोचा चलो अब चलते हैं, जाकर के भोजन करेंगे, पानी जल ग्रहण करेंगे। तो जैसे ही वो आए गेट पे तो देखा गेट का ताला बंद। उन्होंने बहुत खटकाने की कोशिश की, बहुत आवाज़ दिया, बहुत चीखे, लेकिन ये तो शहर से दूर, इसकी आवाज़ तो कहीं पे भी नहीं जा सकती है, इसी हिसाब से तो बनाया गया था। और मंत्री बेचारे ताला लगा करके चले गए हैं और यहाँ भूख और प्यास के मारे राजा की हालत ख़राब। लेकिन चीखने के बाद उन्होंने समझ लिया कि अब उन्हें पानी देने कोई नहीं आने वाला है। तब राजा फिर वो हीरा और अपने सारे ज्वेलरी के पास गए और वहाँ जा कर के उनसे कहा कि भगवान से कहा, चीख चीख के कहा अपनी ज़िंदगी से कि ये सारी हीरा की, सारे दौलत की, मैं दौलत को मैं देने के लिए तैयार हूँ और उसके बदले मुझे एक गिलास पानी चाहिए क्योंकि मर रहा हूँ। लेकिन देखा वो पॉसिबल नहीं था। तो राजा ने अपने हाथ से खून निकाल करके वहाँ दीवारों पे लिख दिया कि इतनी सारी दौलत मुझे एक बूंद पानी देने के लिए असमर्थ है, इतनी सारी दौलत मुझे एक बूंद पानी देने के लिए असमर्थ है, इतना सारा दौलत मुझे एक निवाला, एक कौर भोजन देने के लिए असमर्थ है। तो इसका मतलब इतने सारे धन दौलत से ज़्यादा कीमती उस समय कहीं ना कहीं एक निवाला भोजन या एक बूंद पानी था। भाइयों और बहनों, और फिर ऐसा हुआ कि राजा लिखते लिखते ऐसे बोलते बोलते वहीं शरीर छोड़ गया। उधर मंत्री ढूंढते रहे, राजा को ढूंढते रहे, लेकिन राजा नहीं मिले। शोक संताप में बहुत दिन चला गया। जब शोक संताप पूरा हुआ, मंत्री ने सोचा जाके देख के आऊं।
वो धन दौलत कैसे रखे हैं, क्या करें हैं, उनका क्या करना होगा। उस बेचारे को दिल भी नहीं कर रहा था, राजा नहीं है तो अब ये संपदा का मैं क्या करूँगा। लेकिन फिर भी वो देखने के लिए गए। जब उन्होंने दरवाज़ा खोला तो देखा कि हाँ, ये वो लाश भी जैसे अधसड़ी हो गई है एकदम, उसकी भी हालत ख़राब हो गई है। तो मंत्री ने देखा कि सचमुच राजा का मैसेज भी पढ़ा कि ये धन दौलत वास्तव में हमें एक बूंद पानी देने के लिए भी असमर्थ हैं। तो भाइयों और बहनों, जो चीज़ इस मैसेज के द्वारा हम कहना चाहते हैं वो ये है कि धन संपदा कहीं ना कहीं जीवन के लिए आवश्यकता है, लेकिन जीवन केवल उसी के आधार पे नहीं चलता है। कहीं ना कहीं जीवन में और बहुत चीज़ों की आवश्यकता है और मनुष्य शायद उतना ही धन नहीं कमा रहा है जितनी उसको आवश्यकता है। बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इकट्ठा करने में वो अपनी वो सब चीज़ों को लूज़ करता जा रहा है जिस जिस पे उसका अधिकार है, जिसका उसे आनंद लेना चाहिए। तो हम जीवन के वास्तविक मूल्यों को समझें। अगर हमारे पास ब्लेसिंग्स हैं और धन नहीं है तो भी हम दुनिया में बहुत जी सकते हैं, लेकिन अगर ब्लेसिंग्स नहीं है और धन बहुत ज़्यादा है तो हम रियल जीवन नहीं जी पा रहे हैं। वैसे भी आज का मनुष्य धन कमाने के लिए अपना सब कुछ गंवाता जा रहा है और लास्ट में उन सब चीज़ों को पाने के लिए दोनों हाथों से धन लुटाने के लिए तैयार होता है, लेकिन उसे कुछ भी नहीं मिलता है। हाँ, जीवन सारा खटने में, मेहनत करने में लगा देता है और उसका जो धन उसने कमाया भी है उसका आनंद लेने के लिए उसको समय नहीं है। मैं बहुत लोगों को देखती हूँ मेरे आसपास जिन्होंने बहुत सारा समय धन कमाने में लगा दिया, धन यहाँ वहाँ बहुत सारी प्रॉपर्टी कर ली, लेकिन जब उम्र हो गई है तो उन चीज़ों को संभालने, उनके बारे में जानने में बहुत तकलीफ़ झेलनी पड़ रही है। आज फलाना बिल्डिंग कैसा है, वो प्रॉपर्टी कैसी है, वहाँ लोग ठीक से उसको देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं, यहाँ से रेंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है, बुज़ुर्ग हो गए हैं। और वो लोग जिनके यहाँ आठ दस नौकर काम करते थे अब बुज़ुर्ग हो गए हैं तो लोग आसपास भी नहीं हैं और इसी गम में, इसी दर्द में सारा दिन उनका वेस्ट, जीवन वेस्ट होता जा रहा है, कोई संभालने वाला नहीं है। मतलब आ, हम सभी ये सीखें कि हम जीवन को एक बैलेंस्ड वे में चलाएं।
एक बैलेंस्ड वे में चलाएं। उससे क्या होगा, धन कमाएं, लेकिन धन कमाते हुए हम सोचें कि धन हम किस प्रकार से और कैसे क्यों कमा रहे हैं। क्या उस धन की कमाई के साथ साथ कुछ ब्लेसिंग्स भी कमा रहे हैं? अगर हम धन की कमाई के साथ साथ ब्लेसिंग्स भी कमाएंगे तो देखना हमारा जीवन बहुत ऊंचा जाएगा। आप में धन कमाने की कला है, माना एक बहुत स्पेशल ब्लेसिंग है, लेकिन वो जो धन आप कमा रहे हैं उसका आप क्या कर रहे हैं, किस प्रकार से कमा रहे हैं, वो फिर आपके जीवन को ब्लेस्ड बनाएगा आगे के लिए। तो हम सभी ख्याल रखें कि जीवन के इस रास्ते में केवल कहीं इसी में ही नहीं अटक जाएं कि मुझे और धन और धन और धन कमाना है। लेकिन हम सभी जानते हैं कोरोना काल में, हाँ, गालिब जी का वो शायद किसी शायर शायर का ये जो शायरी है वो बहुत सत्य होता सामने आ रहा है कि आज दौलत से ज़िंदगी महंगी हो गई, आज फिर दौलत से ज़िंदगी महंगी हो गई, दौलत सस्ती हो गई और जीवन ज़िंदगी जो है वो महंगी हो गई। तो लोगों ने ये महसूस करना शुरू किया कि दौलत से ज़्यादा कहीं ना कहीं वैल्यूबल जीवन है, इसे हमें संभालना चाहिए। और आध्यात्मिकता हमें ये सिखाती है कि जीवन का मतलब सांसें नहीं, जीवन का मतलब ब्लिसफुल लाइफ, ऐसी ज़िंदगी जिसमें ब्लेसिंग्स ज़्यादा हों। अगर हमारे पास दुआओं का स्टॉक है तो हम जीवन के किसी भी परिस्थिति में हंस हंसते खेलते आगे बढ़ सकते हैं। हमने बहुत लोगों को देखा है जिनके पास ज़्यादा दौलत नहीं है लेकिन खुशी बहुत है, सुकून बहुत है, बड़े आनंद से जी रहे हैं। बहुत ऐसे लोगों को देखा है जो धन के अंबार में बैठे हैं लेकिन सुकून नहीं है, शांति नहीं है, और जीवन में सुकून और शांति को ढूंढते जा रहे हैं। वास्तव में जीवन में एक बड़े बैलेंस की ज़रूरत है। शिव बाबा परमात्मा हमें सिखाते हैं कि अगर आपको ब्लेसिंग्स चाहिए, ब्लेस चाहिए, तो कहीं ना कहीं आपको बैलेंस की ज़रूरत है। तो उस बैलेंस में धन कमाते हुए, जीवन में आगे बढ़ते हुए हमें ब्लेसिंग्स लेना है, सबको खुशी देते जाना है। ये देखना है कि ये जो धन मैं कमा रहा हूँ उसमें मैंने ब्लेसिंग्स कितना कमाया, ये जो काम कर रहा हूँ उसमें मुझे ब्लेसिंग क्या मिल रहा है। सारे दिन में ये देखना है कि दिन तमाम में मैंने कितना ब्लेसिंग कमाया।
बचपन में मुझे लोगों से इंटरव्यू लेने की आदत रही, बड़े बड़े अच्छे सक्सेसफुल लोगों की इंटरव्यू ली कि जीवन को कैसे जीवन को सक्सेसफुल समझते हैं, जीवन में किस कार्य को करने में वो सफल होना महसूस करते हैं। तो आ, मुझे बहुत ज़्यादा बुजुर्ग लोग और जो सक्सेसफुल रहे हैं उनके जीवन में, उन लोगों से बात करके बड़ा अच्छा लगता रहा है। तो मैंने ये पाया है कि जीवन के एक मुकाम में पहुंचने के बाद लोग इस बात से कम कंसर्न रहते हैं कि मैंने कब कितना धन कैसे कमाया। नो डाउट वो बता के भी बहुत खुश होते हैं, लेकिन जो चीज़ें उन्हें सुकून देता है वो ये है कि जीवन के किस परिस्थिति में मैंने ब्लेसिंग कमाया था। वो चीज़ उन्हें ज़्यादा खुशी देती है कि मेरे किस बात से किसके चेहरे पे खुशी आई थी, मेरे कौन से कार्य ने किसी व्यक्ति के आंखों के आंसू पोंछे थे, और वो बात उन्हें बड़ा सुकून देता है। बहुत खुश होते हैं उन सब बातों को बखान करके, याद करके। और मैं किस कई आत्माओं को ऐसे भी जानती हूँ जिन्होंने ये कहा कि ज़िंदगी अगर एक और मौका मुझे दे तो मैं दौलत के पीछे नहीं भागूंगा, ब्लेसिंग्स के पीछे भागूंगा, कुछ अच्छा करूंगा लोगों के लिए ताकि उनके चेहरे पे मुस्कुराहट आए। ज़िंदगी की असली सफलता इसी में ही है। तो भाइयों और बहनों, हम सभी ये सीखें कि जीवन में कैसे कुछ ऐसा अच्छा करें कि सारे दिन में ब्लेसिंग्स का दौलत भी इकट्ठा करें। जीवन के ऐसे समय में जब सब कुछ होगा लेकिन ब्लेसिंग कम हो जाए तो कुछ नहीं मिलेगा। जैसे उस राजा के पास धन संपत्ति के अंबार में ही वो खड़ा हुआ था, लेकिन कहीं ब्लेसिंग्स चुक गई तो पानी की एक बूंद नहीं मिल पाई। अगर हमारे पास ब्लेसिंग होगी तो कभी हमें पानी के बूंद की कमी नहीं होगी, कभी हमें भोजन के निवाले की कमी नहीं होगी, कभी सिर पे छत की कमी नहीं होगी। हाँ, ये हो सकता है कि बहुत बड़ा महल नहीं हो लेकिन सर से छत निकल जाए, ऐसी नौबत नहीं आ सकती। हाँ, ये हो सकता है कि छप्पन प्रकार के भोग नहीं हो लेकिन हम कभी भूखे रह जाएं, ऐसी नौबत नहीं आ सकती है। तो इसलिए आज से हम मन में ये दृढ़ संकल्प करें कि हम दुआओं रूपी संपदा, दुआओं रूपी दौलत को इकट्ठा करें, सबके मन में खुश दें, खुशी दें, सबको ब्लेसिंग्स दें, सबको आनंद दें, सबकी सेवा करें निस्वार्थ पर भाव से। ये सच्चा स्वार्थ होगा जो हम स्व अर्थ अपने लिए कुछ करेंगे।
तो आज से ये प्रॉमिस उस परमपिता परमात्मा को साथ में लेते हुए जीवन में अच्छे कार्य करेंगे, अच्छाई की ओर बढ़ेंगे। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।